अब इसके बाद हम आगे Soil Pollution को करने वाले हैं। तो आप स्क्रीन पर ये देख रहे हैं Soil Pollution। Soil Pollution को हम समझ चुके हैं कि Soil Pollution में सॉइल पॉल्यूटेड हो जाती है। जो भी मिट्टी है हमारे आसपास की, उसमें पॉल्यूशन हो जाता है, तो उसको Soil Pollution कहा जाता है। अब यहाँ पे देखिए, ये ग्राउंड है और यहाँ पे कूड़ा करकट रखा हुआ है सारा। तो यहाँ की जो मिट्टी है वो सब सॉइल पॉल्यूटेड आप समझ सकते हैं। इसलिए आपको ताकि समझ में आ जाए Soil Pollution क्या होता है, तो इसके लिए पिक्चर को देख करके आप समझ सकते हैं। अब देखिए Soil Pollution के सोर्सेस क्या क्या हैं। यहाँ पे गोले के आसपास जो लिखे हैं वो सब रीज़न है, उनसे मिट्टी जो है हमारी पॉल्यूटेड हो सकती है। सबसे ऊपर लिखा हुआ है मैन मेड केमिकल्स, जो फैक्ट्रीज़ में काम होते हैं अलग-अलग और उनसे जो भी डस्ट निकलती है वो सब मैन मेड केमिकल्स में आता है। उसके बाद इस तरफ एग्रीकल्चरल रन ऑफ वाटर, जो एग्रीकल्चर से जो पानी वेस्ट निकलता है वो सब मिट्टी को ख़राब करते हैं, क्योंकि उसमें हम छिड़काव करते हैं। तो अभी सबसे पहले हमने मैन मेड केमिकल की बात की, फिर एग्रीकल्चर, फिर जो पानी बचता है उसकी बात की, फिर पेस्टिसाइड्स, जो तीसरा वहाँ पे सर्कल लगा हुआ है कि जो भी दवाइयाँ हम खेतों में डालते हैं और जो केमिकल फर्टिलाइज़र्स भी डालते हैं वो सब भी आगे जाके सॉइल को पॉल्यूटेड कर सकते हैं। उसके बाद इंडस्ट्रीज़ का जो वेस्ट मटेरियल है वो भी सॉइल को ख़राब करता है। रेडियो एक्टिव ये मटेरियल्स भी दवाई में कभी-कभी प्रयोग किए जाते हैं, तो ये भी हमारी मिट्टी को ख़राब करता है।
एसिडिक प्रेसिपिटेट, कभी-कभी कुछ दवाइयाँ हम ऐसी डालते हैं कि वो हमारी मिट्टी के अंदर कुछ एसिड्स बना देती हैं और उसमें रखी होती हैं, मतलब मिट्टी के अंदर ही पड़े पड़े वो एसिड बना देती हैं, तो वो भी सॉइल को ख़राब करती हैं। और जो हम कूड़ा फेंकते हैं वो जब ढेर लग जाता है तो वो भी मिट्टी को ख़राब कर सकता है। और जैसे पुराने टाइम पर हुआ करता था, टॉयलेट्स नहीं होते थे, तो खुले में जब डेफिकेशन या यूरिनेशन ओपन में जब किया जाता है तो उससे भी जो मिट्टी है वो ख़राब हो जाती है, दूषित हो जाती है। तो ये कुछ रीजंस हैं, सोर्सेज हैं Soil Pollution के। देखिए आप अर्चना, आप कह रही हैं कि आपके पास बुक में चैप्टर नंबर छः नहीं है। देखिए हो सकता है आपके बुक में कभी-कभी प्रिंटिंग में कुछ दिक्कत हो। अगर चैप्टर नंबर छः आपका क्लास सेकेंडरी लेवल का वो बुक का पेज मिसिंग है तो कोई बात नहीं, आप हमारी वेबसाइट से बहुत ही आसानी से उस लेसन को डाउनलोड कर सकती हैं। आप हिंदी में भी इंग्लिश में भी उसको डाउनलोड कर लीजिए और उसको पढ़ सकते हैं। डाउनलोडिंग भी बहुत आसान है। आप अपने मोबाइल में भी वेबसाइट खोलिए, उसके बाद स्टडी मटेरियल्स पे जाइए क्लिक करके, और फिर वहाँ पे होम साइंस का लेसन नंबर छः खोलिए और डाउनलोड कर लीजिए। ये बहुत ही सरल है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ देखिए सॉइल पॉल्यूटेंट्स, कि ज़मीन की जो मिट्टी है, हमारी मृदा है, उसको कौन-कौन सी चीज़ें ख़राब कर सकती हैं, तो उनके नाम लिखे हैं। सबसे पहले ऊपर लिखा है कार्बन, फिर हैवी मेटल्स, तीसरा नाम है हर्बाइड, हर्बिसाइड। तो हर्ब्स को जो मारने के लिए जो दवाइयाँ हम छिड़कते हैं अपने खेतों में, जैसे खेती के लिए कुछ साथ में छोटे-छोटे पौधे उग जाते हैं तो उनको नष्ट करने के लिए, क्योंकि बहुत बड़ी मात्रा में यदि खेती की जाती है तो जाहिर सी बात है कुछ खरपतवार या कुछ ऐसे हर्ब्स उग जाते हैं, तो उनको ख़त्म करने के लिए, क्योंकि हमारा मुख्य उद्देश्य हमारी खेती होती है, तो जो हम दवाई डालते हैं वो हर्बिसाइड्स कहलाते हैं। तो जो हर्ब्स को मारे, सी I D E शब्द जिसके भी आगे लगा हो, अर्थात वो नाश करने वाला है। जैसे आप दवाइयों के नाम के साथ में हिंदी में देखते हैं ना, नाशक लगा होता है, ऐसे ही सी I D E शब्द जिसके साथ में होगा, अर्थात वो नाशक, कोई दवाई होगी वो जो किसी चीज़ को नष्ट कर रही होगी। तो हर्बिसाइड्स भी मिट्टी को ख़राब करता है, पेस्टिसाइड्स भी मिट्टी को ख़राब करता है, पॉल्यूटेड करता है, पॉल्यूटेंट है। ऑयल स्पिल भी सॉइल को पॉल्यूट करता है। फिर उसके बाद आप देख रहे हैं टी आर टार, वो भी मिट्टी को ख़राब करता है। टॉक्सिक केमिकल्स वो तो हमारी मिट्टी को पॉल्यूटेड करेंगे ही। तो ये कुछ पॉल्यूटेंट्स के नाम हैं जो आपको याद रखने हैं। अब यहाँ देखिए, Soil Pollution अगर होगा तो उससे हम पर क्या असर होगा। देखिए, कोई भी चीज़ अगर ख़राब हो जाती है तो वहाँ पे <clears throat> बीमारियाँ या छोटे-छोटे जो जीवाणु हैं वो वहाँ पे पनप सकते हैं, और वो अगर किसी तरह से हमारे बॉडी में चले जाएं, चाहे हम वो पानी पी लें या कोई भी कारण हो, हमारे अंदर जाके वो हमें बीमार ही करेंगे। तो ये एक उसका इफेक्ट है हम पर। पानी अगर हमने गंदा पिया तो हम बीमार पड़ सकते हैं। <clears throat> या गंदी मिट्टी में कुछ है, हम वहाँ पे चले चल के गए और हमने चप्पल नहीं पहनी है तो वो हमारे अंदर उसके जीवाणु प्रवेश कर सकते हैं। ऐसी बहुत सारी बीमारियाँ हैं जिसके जो कीटाणु हैं वो मिट्टी में रहते हैं और वो बॉडी में, हमारी बॉडी में, ह्यूमन बॉडी में प्रवेश कर जाते हैं, तो हम इंसान बीमार हो सकते हैं। और Soil Pollution का अफेक्ट क्या हो सकता है, जैसे कि आप देख सकते हैं इंडस्ट्रीज़ का जो भी वेस्ट मटेरियल है या एग्रीकल्चर का जो भी वेस्ट मटेरियल है, उससे जो पौधे हैं, जो वेजिटेबल है, जो फ्रूट्स है, उनकी ग्रोथ पे असर पड़ सकता है। और ये हो सकता है कि जो वहाँ पे जो सब्जियाँ या फ्रूट्स उग रहे हैं उनमें वो जो हार्मफुल केमिकल्स हैं वो उसमें आ जाए और वो जो मिट्टी है उन हार्मफुल केमिकल्स को एब्जॉर्ब कर ले और वो प्लांट्स जैसे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को हम खाएंगे तो फिर हम बीमार पड़ेंगे। तो ये साइकिल चलती है कि उसके थ्रू वो वहाँ पे पहुँची, वो चीज़ वहाँ से अगले स्टेज पे पहुँची और उस स्टेज से इंसान में गई।
आप कह लीजिए चक्र के थ्रू। बिल्कुल डोमेस्टिक वेस्ट, किसी भी तरह का वेस्ट हो, वो अगर हम तक किसी ज़रिए पहुँचता है और हमारे शरीर में उसके कीटाणु प्रवेश करते हैं तो हम बीमार हो सकते हैं। इसीलिए पॉल्यूशन कोई भी हो, जो हमने पहले चार की बात की थी, कोई भी पॉल्यूशन हो, इंसान को उससे नुकसान ही होता है। अब यहाँ आप देख सकते हैं Soil Pollution जो है उसे कैसे हम कंट्रोल करें। जो भी गार्बेज होता है उसको अगर हम सही तरीके से फेंकें, डिस्पोज ऑफ कहा जाता है। जो भी गार्बेज है उसको कहीं पर भी नहीं फेंकना है, देखना है, सोचना है कि कहाँ फेंकें और कैसे फेंकें, वो हमें पता करके फिर उसके हिसाब से उसको डिस्पोज ऑफ करना होगा, वो सही तरीका होगा। आप देख सकते हैं लैंड फिल्स, यहाँ पे लैंड फिल्स शब्द दिया हुआ है। ये पहले भी आपको समझाया था कि जो ज़मीन है उसको भर दिया जाता है और डिकम्पोज जो भी वेजिटेबल्स या फ्रूट्स जितनी भी चीज़ें होती हैं। ओके ठीक है, आपको आवाज़ नहीं आ रही है तो अब आ, देखिएगा आगे इसको इम्प्रूव किया गया है। तो जो भी चीज़ें वहाँ पे डाली जाती हैं ज़मीन में, कुछ समय बाद वो डिकम्पोज हो जाती हैं और फिर उसको हम एज अ खाद या उसको यूज़ करके प्रयोग कर सकते हैं, तो उसको लैंड फिल्स कहा जाता है। इससे दो फ़ायदे होते हैं, एक तो जो वेस्ट मटेरियल है उसको हमने ठीक से डिस्पोज ऑफ कर दिया, दूसरा उसका हमने सही तरीके से प्रयोग कर लिया। तो ये लैंड फिल्स के फ़ायदे हैं। देखिए आप देख सकते हैं कंपोस्टिंग लिखा हुआ है, तो इसको ये कहा जाता है लैंडफिल से हम कंपोस्ट तैयार करते हैं, मैन्योर कहते हैं उसको, खाद। फिर वो हम कहीं भी खेती करें या गार्डनिंग करें उसमें उसको प्रयोग कर सकते हैं। फिर देखिए बर्निंग ऑफ रिफ्यूज़, जो भी हमने पहले हमने सफाई की, फिर जो हमने इकट्ठा किया कूड़ा उसको हमने जला दिया, तो इससे कैसा होगा, पोल्यूशन होगा कि सफाई हो जाएगी? ये एयर को हमारे पॉल्यूटेड करेगा।
और देखिए यहाँ पे इंसिनरेशन, जितने भी बायोकेमिकल वेस्ट होते हैं या टॉक्सिक जो जहरीले वेस्ट होते हैं उनको हम कहाँ पे डिस्पोज ऑफ करें, तो इंसिनरेशन, उन्हें बहुत बहुत बड़े ताप में उनको गर्म करके जलाया जाता था कि वो पूरी तरह नष्ट हो जाएं, उसे कहते हैं इंसिनरेशन। कहते हैं हिंदी में अगर सरलता में समझें, भट्टी में जला देना उसको। तो इंसिनरेशन बायोकेमिकल और वेस्ट जो टॉक्सिक वेस्ट है उनके लिए हम प्रयोग करते हैं। तो वो सब बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। Yes Hiba, the garbage from garden is put into the pit composting. ठीक, तो आप लोग कंपोस्टिंग भी समझ गए हैं ताकि बाद में उसका मैनुअर अर्थात खाद के रूप में हम प्रयोग कर सकते हैं। अब यहाँ देखिए कुछ उपाय हैं जिन्हें मेजर्स कहा जाता है, M E A S U R E S, मतलब क्या उपाय किए जाएं, क्या मेजर्स लिए जाएं कि जो सॉइल पॉल्यूशन है उसे आप कंट्रोल कर सकें। तो अगर शब्दों को आप सही से समझेंगे तो आप आराम से उसको कर पाएंगे। हिंदी में हम शब्द बोलेंगे उपाय, कि क्या उपाय करें कि हमारी मृदा जो है वो संरक्षित रहे, पर इंग्लिश में हम बोलेंगे क्या मेजर्स लिए जाएं, और साइन लैंग्वेज में तो आप देख ही रहे हैं कि क्या-क्या हम तरीके अपनाएं कि सॉइल जो है पॉल्यूशन ना हो, वो बची रहे। तो सोच के बताइए क्या-क्या हम कर सकते हैं कि जो हमारी मिट्टी है वो प्रदूषित ना हो, क्या-क्या कर सकते हैं हम।